धूलिया बाबा। एक समय की बात है, सुंदर नगर राज्य में एक यशस्वी राजा राज्य करता था। राजा की कर्मठता के कारण उस राज्य की प्रजा बहुत सुखी और समृद्ध थी। एक दिन राजा को सूचना मिली कि पड़ोसी राज्य उसके राज्य पर हमला करने की तैयारी में है, इसलिए राजा बहुत परेशान हो गया। उसने आपातकाल में मंत्रियों की एक बैठक बुलाई और मंत्रियों से सलाह मांगी। सभी मंत्रियों ने राजा को युद्ध करने की सलाह दी। राजा ने सुबह जल्दी ही कूच करने का आदेश दिया। राजा और सैनिक सुबह अंधेरे ही युद्ध के लिए निकल गए। उसी समय गांव में एक महिला को शौच जाने की इच्छा हुई। वह भी उसी जंगल में शौच के लिए गई, परंतु उसे पता चला कि राजा ने भी इसी जंगल से निकलना है, पर वह मजबूर थी। कुछ देर तो उसने विचार किया, फिर पेड़ के पीछे बैठ गई। तभी घोड़ों के पैरों की आवाज से सारा जंगल गूंज गया। महिला जल्दी से उठी और शौच पर मिट्टी डालने लगी। इतने में राजा और उसके सैनिकों ने उसे देख लिया। राजा बहुत परेशान हुआ। उसने महिला के पास जाकर पूछा, देवी तुम इतनी रात को यहाँ क्या कर रही हो? तुम्हें क्या परेशानी है? वो महिला शर्म से राजा को कुछ बता नहीं पा रही थी, परंतु जवाब देना आवश्यक था, इसलिए उसने राजा से झूठ बोल दिया कि महाराज, यहाँ धूलिया बाबा का निवास है, इसलिए मैं यहाँ अंधेरे में ही आपकी जीत के लिए पूजा करने आई हूँ। यहाँ पर धूल डालने से सभी मनोकामना पूर्ण होती है। राजा और उसके सैनिकों ने वहां दो दो अंजलि धूल डाल दी और राजा ने ऐलान किया, अगर युद्ध में विजय हासिल हुई तो वे यहाँ पर एक भव्य मंदिर का निर्माण करेंगे। फिर राजा और उसके सैनिक वहां से युद्ध के लिए चले गए। वो महिला बहुत हैरान हुई और मूक दृष्टि से राजा को देखती रह गई। वो समझ नहीं पा रही थी कि वो क्या करें। बहुत घमासान युद्ध हुआ, बहुत से सैनिक मारे गए और अंततः राजा की जीत हुई और राजा ने वहां एक भव्य मंदिर बनवा दिया। लाखों की संख्या में वहां भक्त जन दर्शन के लिए आने लगे, परंतु जब जब वो महिला वहां से गुजरती थी उसे अफसोस होता था, साथ ही उसे हंसी भी आती थी और वह सोचती कि काश वो उस दिन राजा से न मिली होती तो यह अनर्थ ना हुआ होता, और आकाश की ओर देखकर प्रभु इच्छा समझकर वहां से चली जाती।